मैं कानपूर से बात कर रहा हूँ, यह मेरी जो कम्प्लेन है, 6 दिसंबर की, यह दो बार बंद करी जा चुकी है, मैं उचको इसकी रेमेडी नहीं दी गई है आप कानपूर से बात कर रहा है, किदवाई नगर हाँ, किदवाई नगर से बात कर रहा हूँ लाइन पर हूं यहां जी अपकी अंध नश कर देगे यहां पर नेटवर्क होच चुकिए सर ने क्यों कमप्लेंद क्लोस कर रहे हैं बार बार जब जब मेरी कम्प्लेंद रिजॉल भी नहीं हुई ये क्यों क्लोस कर करें और यह यह आपको अपर जिखक इन्सटेप्ब कर दितशील दीक आपको नेटवर्क कवरेज की कोई प्रॉब्लम नहीं थी याप लोगे कि अब यह आप लोग मिज़़े कर रहे हैं मैं जो कम्प्लेण लिख रहा हूं वह मुझको लिखवागो के नहीं कर रहे हैं अपने हिसाब से आतम अपयोग कर हो एद आ धिक है आपकी प्रॉब्म ज़ती है नहीं थी सर्ष्ण स्पीड की मेरे पास recording है मेरे पास मेरे फोन में recording है में कोट चला जाओंगा कि आप कहीं भी जा दखते हैं अपना प्लीज मेरी कॉल जो रिकॉर्डिड है च्छा दिसंबर की उसमें सुनिये कि मेरे क्या कम्प्लेंट थी आप डाटा इस्व बदाइए नहीं आप आप तो डाटा फेच कर सकते हैं आप करो नेटवर्क की कम्प्लेंट थी नहीं थी आप आप रिकॉर्डिंग सुनिये ना रिकॉल करिये रिकॉर्डिंग मेरी हमारे पर रिकॉर्डिंग नहीं होती है तो सर यह तो फिर मेरी जो कम्प्लेंट हो कैसे रिजॉल्व होगी इशु क्या है मैं आपको फिर बताओंगा फिर आप कुछ और नोट करोगे कर रिजॉल्व तो हो नहीं नहीं है चलिए मैं आपको भी बता देता हूँ इशू क्या है इशू यह है कि मैंने जियो का सिम लिया हुआ है और आइडिया का सिम लिया हुआ है सिम वन पर मैंने जियो का सिम डाला है मेरी कंपेंड यह है कि जैसे ही मैं डाटा जियो से हटा के आइडिया पर लगाता हूँ मैं कहीं पे गया था मेरे को Jio का Network सीलो लगाया मैं नहीं उस करना चायता हूं या एक जी वी हो गया जो फ्री है उसके बाद मैं नहीं उस करना चाहता हो तो मैंने Data Card शक्य confirmation भी अपना Idea पे लगाया जैसे ही मैं uh data idea पे लगाता हूं मेरा Reliance वाला Number वह वह 652 प्रणा वह क्ह Sn ए दैटा बंद कर रहा हूं नंबर थोड़ी बंद कर रहा हूं यह कौन गया सब यह यही कंपले यहीं तो पूच रहो हूं मैं अपसर हड़ बात लिखके तो मेंशन नहीं करेंगे ना नहीं नहीं तो यह तो बतमीजी है सर यह कहां लिखा है आप नेटवर की स्पीड और यह और वह आप भी बता रहे हो ना मैंने अपने मन सब्सक्राइब करता हूं आपको जो सारी चीज़ें लिकेट में चाहिए ना रेटेन में ठीक है यह रेटेन में नहीं मिल सकती है और इसके लिए मैं करेता हूं हमारी 3D डिवाइस में सब इस स divert को दूसर फिर फिर बताइत क्या हमारी सर विस प्रीशेने चालती है तो यह रीटें में देते रहेंगे सारे कस्तोमर सको 3D में नहीं चलती है means अपकी बाद हलो सर अपकी बाद सर मैं तो सुन पारा हूं आप सुन पारे हैं मरी आवाज स्वारे मैं ओर्डिब तो यू येस यार वेरी दिन अडिबल तो मी में अटो HAM सर मैं आपकी आवाज सुन पारा हूं हर मारा वे है र applies करें ये लिए वार समय आपकी यवास उन पारे मिल है हैं तो का रिताखे न चाहर रहे इंदी आप सική पारे में में आपकी आवाजया या चाहिए आप जबला चाहरे हैं इंस आपको सुरूब कर रहा यादिया है आप मेरी आउसन पा रहे हैं, तो प्लीजी रप्लाई करें बत्यूजी कर रहे हैं आप लोग, RELIANCE is making fools of people है तो यूँए आप मेरी आउसन पा रहे हैं तो प्लीजी रप्लाई करें येस, loud and clear सर मैं आप से request करूँगा यदि आप मेरी आवास पारे हैं तो please reply करें आपको बाती नहीं करनी है, आपको मेरी complaint ही नहीं resolve करनी है आप लोग गलत complaint use, मेरी note करके और मेरे को उल्लू बना रहे हो मेरे को क्या पूरे सर आप लोग आप सब को misguide कर रहे हैं तो please reply करें, बहुत बढ़िया, अभी तक सुन पा रहे थे, वाप मेरी आवाद ही नहीं सुन पा रहे है Am I audible to you? Yes Speak up क्या आप मेरी आवास सुन पा रहे हैं सर Speak up सर, I am able to hear you, answer me Answer me सर आपकी आवाद नहीं आप रहे, बोले, क्या बोल रहे है मेरी आवाज आ रहे हैं आपको Yes, आप आ रहे हैं, बताइए अच्छा आने लगी चलिए, बहुत बढ़िया मैं यह कह रहा हूँ Sir मेरी complaint resolve करी है यह बिल्कुल यहां से resolve करी गई है अरे resolve करी गई तो sir आज भी मैं data जैसे ही अपना idea पे ले जाता हूँ Reliance का SIM बंद हो जाता क्यों बंद हो जाता क्यों बंद हो जाता मैं नंबर थोड़ी यूज करना चाहता हूँ data नहीं उस करना चाहता हूँ हमारी service है न वो interconnected data and networks के data बंद हो तो automatically tower चले जाएंगे data बंद होंगे तो tower चले जाएंगे तो यह यह बात data बंद करेंगे तो सेम बंद जाएंगे mandatory चीज़ है सब भी आपको बीटरेट बंद करेंगे sir what is your name Nitesh I am going to post this on social media so be very confirm on whatever you are saying you can sir मतलब अगर हम लोग Reliance का data बंद करेंगे तो we cannot use the mobile services of course you can I can use the mobile services you can't use the mobile services अभी आसे जब pre-jects करे जाते हैं तो यहां से information मांगे जाते हैं कि आपकी mobile data unit के लिए selected है कि नहीं जब आपके phone में network नहीं आते हैं नहीं तो अभी जैसे मान लिए किसी के पास दो SIM है और वो चाहता है कि मैं data किसी और का use करूँ जैसे ही वो data किसी और का use करेगा वो उसका reliance का number deactivate हो जाएगा बिलकुल हो जाएगा हो जाएगा तो जिसका मतलब यू जिस spoon में भी reliance का data card पढ़ेगा you are compelling people to use it on SIM1 and use it with data active on of course ठीक है ना सार हाँ जी मतलब मेरी complaint resolved नहीं होगी फिर यह complaint यहां से resolve होगी है आपको data हमेसा must on रखनी पढ़ेगी जो mandatory field है मतलब मेरी जो शिकायत थी वो यही थी कि मैं data दूसरे का use करना चाहते हो तो इसका मतलब यह मेरी अब resolve नहीं होगी according to you क्योंकि जैसे ही मैं data off करूंगा reliance के tower चले जाएंगे data तो हम इसा on रखनी पड़ेगी सर रखना पुड़ेगा ठीक है ना तो यह बात जब geo sim दी जाती है तो लोगों को बताई क्यों नहीं जा रही है is it printed on your sim card manual एक सर बात मुझे मैं आपको अभी थोड़े पहले बता रहा था कि हमारी services windows phone में नहीं चलती है तो कि हम अपन SIM पर लिख देंगे कि not supported for windows हाँ विल्कुल लिख देंगे SIM का जो packet है उसमें लिखके देंगे not supported for windows लिखके देंगे आप it is your moral duty to write on that यह कोई moral चीज नहीं है अगर आप किसी चीज की sell up कर रहे हो ना marketing कर रहे है हाँ हाँ आप यह नहीं बता सकते हैं कि windows नहीं चले जब आपको पता है कि windows में नहीं चल रहे है इसके android वर्दन यह supported नहीं है तो सारी चीज हम सिम के packet के पीछे सिम आप बेच रहे हो आप नराज क्यों हो रहे हो सिम आप बेच रहे हो तो आपको उस पर लिखना चाहिए यह ब्लैकबरी पर सपोर्ट महीं है यह लिख दीजे support it only for apple and android it is it is simple you have to write that अगर कोई गाड़ी होती हम लोग लेते हैं तो इस पर लिखा होता ना सर कि यह डीजल की है पेट्रोल की है इसमें डीजल की है तो जो है इसका अंजलिब डीजल डालना है तो अगर आप कोई सिम बेच रहे है अगर उसके साथ कोई condition आ रही है कि जैसे इसमें sir mandatory है कि आप reliance data use करेंगे जब data card on रखेंगे तभी reliance का नंबर चलेगा नहीं तो नहीं चलेगा यूशुट अगर हम airtel की और idea की दो सिम लेते किसी पर डाटा चलाएं किसी का भी नंबर चलाएं कोई boundation नहीं होती है आपने एक extra boundation आपने नहीं प्लीज़ कि पैकेट के पीछे यह लिख देंगे कि यह इस सर्विस में नहीं चलेगी ऐसे नहीं चलेगी वैसे नहीं चलेगी यह तो non issue हो गया sir नहीं non issue कैसे हो गया sir आप आप जो है Sir you are loud and clear audible बहुत बढ़ी आई यह तरीका बहुत अच्छा है कि पीच पीच में स्थियर को अब इस दरोपे न अपका सबहुत जो अधर विलना very nice reliance very nice you people are making good experience with our advisor on a scale of zero to ten you know satisfactory it is most satisfactory enter your response followed by hash key it is zero response is zero